हार्मोन्स को अच्छा करने के लिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या है हमारे पास कि सेलेनियम या जिंक। तो उसमें क्या होता है कि सेलेनियम और जिंक जो होते हैं हमारे testosterone को बूस्ट करने में हेल्प करते हैं। गाइस, मैं आज जो आपको बताने जा रहा हूँ वो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप अपने sperm count को बढ़ा सकते हैं, अपनी मोटिलिटी को बढ़ा सकते हैं, अपनी मॉर्फोलॉजी को अच्छा कर सकते हैं। तो सिंपल और सॉबर सी है, आपको कुछ ऐसा नहीं है कि तिगड़म लगानी है। बट उससे पहले मैं आपको कुछ फैक्ट्स रखना चाह रहा हूँ। आप ये फैक्ट्स देखो, जो पेशेंट ओलिगोस्पर्मिया में थे, 8 मिलियन sperm count थे, आज की डेट में 50 मिलियन sperm count है। उसी के साथ साथ उनकी एक्टिव मोटिलिटी जो थी वो 7% थी, अब जो है वो 40% के आसपास आ रही है। और मॉर्फोलॉजी, अब पहले मॉर्फोलॉजी 2% थी, अब वो 70 है। ये फैक्ट्स आफ्टर ट्रीटमेंट हुए हैं, बट ऐसा नहीं होता कि सभी को ही ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है। देखो, ये जिस स्टेज पे आए थे वो शायद 8 मिलियन sperm count के साथ आए और एकदम से 50 मिलियन विद इन 2 मंथ्स में हो गए, क्योंकि हम भी कुछ ऐसा मैजिक नहीं करते हैं या कोई भी डॉक्टर आपके ऊपर कोई ऐसा जादू कोई नहीं करता जिसकी वजह से आपको अपनी चीज़ें ठीक होती हुई नज़र आए या कोई ऐसी चीज़ हो। हम स्पेशली एक ही काम करते हैं, आपके कुछ चीज़ों को फुलफिलमेंट करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हो गया जिंक हो गया, विटामिन डी हो गया, ठीक है, और साइड बाय साइड और इसके साथ जो अगर मैं बात करूँ तो प्रोटीन हो गया। ये तो एक चीज़ हो गई, बट साइड बाय साइड हम कुछ और चीज़ों को भी देखते हैं जो आपके गट से रिलेटेड होती है, वो एक अपार्ट है। बट जो मेजरली sperm count को बढ़ाने की चीज़ें होती हैं उसमें हम तीन चीज़ों को हम मेजर देखते हैं कि जो चीज़ एक्चुअली रिक्वायरमेंट होती है किसी को भी बूस्ट करने में। सबसे पहली बात करूँगा जिंक की, सेकंड बात करूँगा आपके प्रोटीन की, और थर्ड पार्ट करूँगा सेलेनियम के आज की डेट में सप्लीमेंटेशन आती है उसके बारे में। देखो, जिंक, सेलेनियम या फिर आपका प्रोटीन, ये बेसिकली आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है। इस रिक्वायरमेंट से आपकी फुलफिलमेंट होती है स्पर्मेटोजेनेसिस की, न्यूट्रिशंस की, और जब वो ये वाले न्यूट्रिशंस लेता है तो उससे आपको वो प्रोड्यूस करके देता है स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म। तो इसमें हेल्प लगती है, जैसे एलएच की हेल्प लगती है, ठीक है, इसमें हेल्प लगती है, testosterone की हेल्प लगती है। वो एक हार्मोन्स है। वो हार्मोन्स इसलिए बनाए गए हैं कि वो अपने काम को परफॉर्म कर पाए, आपके स्पर्म को बना सके, आपकी बॉडी को मेल बना सके, और उसमें बाइंडिंग का काम करना, उसको किस तरीके से उसमें हेल्प कर सकते हैं, वो सारी चीज़ों का काम होता है इन हार्मोन्स का। अब जब हमारी बॉडी में हार्मोन्स अच्छे हैं ना, तो बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं। तो इसलिए हार्मोन्स को अच्छा करने के लिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या है हमारे पास कि सेलेनियम या जिंक।
तो उसमें क्या होता है कि सेलेनियम और जिंक जो होते हैं हमारे testosterone को बूस्ट करने में हेल्प करते हैं। अगर हमारी बॉडी में लैक हो रहा होता है, मान लीजिए अगर जिंक का और सेलेनियम का लैक हो रहा होता है तो हमें दिक्कत देता है। तो जब दिक्कत आती है तो अगर हम उसको फुलफिल कर लेते हैं तो वो दिक्कत खत्म हो जाती है। बेसिकली फंडा ये है जिंक और सेलेनियम का। अब एक पार्ट आता है विटामिन डी का। विटामिन डी भी बहुत अच्छा रोल अपनाता है कि testosterone को बूस्ट करने में। देखो, अगर आपके हॉर्मोन्स अच्छे से रिलीज़ हो रहे हैं, अच्छे से सारी चीज़ें कैलकुलेटिव तरीके से चल रही है, तो आपकी ये सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाती है। अब जैसे मान लीजिए कि पिट्यूटरी ग्लैंड हार्मोन तो बॉडी बना रही है बट वो डिलीवर नहीं कर रहा, पिट्यूटरी ग्लैंड नहीं कर रहा, तो वहाँ पर भी गड़बड़ आ जाती है चीज़ें। अगर यहाँ पर हार्मोन नहीं बन रहा, वहाँ पर पिट्यूटरी ग्लैंड हेल्प भी करने की कोशिश कर रहा है कि तू जा, तू बना, तू कुछ भी कर, तो वहाँ पर वो समझ नहीं पा रहा। तो इसीलिए testosterone बूस्ट करने के लिए ये कुछ सप्लीमेंट है जहाँ पर testosterone बूस्ट किया जा सकता है। बट अगर पीछे से इंटरनली कोई और प्रॉब्लम है और ये वाली सारी चीज़ें आपकी फुलफिलमेंट भी चल रही हैं तो आपको वो रिजल्ट नहीं देखने को मिलता, क्योंकि पेशेंट कहते हैं मैंने इतना टाइम एलोपैथिक लिया, उसमें खिलाई हमें जिंक के टैबलेट रहे थे, सेलेनियम टैबलेट रहे थे और ये सारी चीज़ें चला रहे थे, तो वहाँ पर मेरे को कोई बूस्ट नहीं मिला। वहाँ पर बूस्ट इसलिए नहीं मिला, उसके पीछे रीज़न ये है, हमारी बॉडी का जो रोल है वो एक इंडिपेंडेंट तरीके से नहीं चल रहा। एक मेजर ग्लैंड बैठा हुआ है, वो सारे ग्लैंड्स को हैंडल कर रहा है। जो मेजर ग्लैंड है अगर वही उसको सिग्नल नहीं दे पा रहा ढंग से, तो वो आपकी बॉडी में इतना कैलकुलेटिव रिजल्ट नहीं निकाल के देगा। ये एक फैक्टर होता है। बट अगर मेरे यहाँ पर testosterone शॉर्ट चल रहा है तो ये मेरे को हेल्प कर देगा कि हाँ भाई मेरे को सेलेनियम जिंक मिल गया तो मैं अपने आप को बूस्ट कर सकता हूँ। ठीक है, मान लीजिए अगर मेरे को आज की डेट में लगता है कि मेरे को पोटैटो खाने से एनर्जी मिलती है, ठीक है, मेरे को पोटैटो खाने से एनर्जी मिलती है, तो मैं पोटैटो खाऊंगा तो मैं एनर्जेटिक खुद ही फील करूंगा। सेम वैसे ही पैटर्न समझ लो कि अगर उसको वो चीज़ मिल जाती है, इतने न्यूट्रिशन मिल जाते हैं testosterone को, तो वो अपनी क्षमता से अच्छा काम करना चालू कर देता है। ये बेसिक फंडामेंटल है। तो यहाँ पर जिंक हो गया आपका, सेलेनियम हो गया, ये दोनों चीज़ें तो हेल्प करेंगे बूस्ट करने में। Side by side vitamin D का भी अगर आप चाहो तो गूगल पे थोड़ा स्टडी कर सकते हो, विटामिन डी की भी testosterone में हेल्प बहुत करता है, तो विटामिन डी सप्लीमेंटेशन भी यहाँ पर नेसेसिटी का सप्लीमेंटेशन है। विटामिन डी, सेलेनियम और जिंक, ये तीन चीज़ें हो गई मेजरली जो हमारे हॉर्मोन्स को अच्छा मेंटेन रखती है। अब बात करते हैं प्रोटीन की। प्रोटीन क्यों रिक्वायरमेंट है? सबसे पहली बात मैं बता दूं, प्रोटीन इसलिए रिक्वायरमेंट है हमारी बॉडी में क्योंकि प्रोटीन से हमारे बनते हैं स्पर्म। हमारे जो स्पर्म हैं वो प्रोटीनीशियस है, प्रोटीन से भरे हुए हैं, प्रोटीन के ही होते हैं। तो उनकी बॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है ज़्यादातर प्रोटीन के एलिमेंट ज़्यादा होते हैं, ये समझ लीजिए आप। तो बेसिकली वो प्रोटीन है, समझ में आ गया। अब मेरे ख्याल से आगे की स्टोरी आपको थोड़ी सी समझ में आनी चालू हो गई होगी कि जब हम प्रोटीन खाते हैं तो हमारी बॉडी यूज़ करेगी और उससे वो ज़्यादा से ज़्यादा स्पर्म प्रोडक्शन में हेल्प करेगी और अच्छे स्पर्म प्रोडक्शन को हेल्प करेगी। तो इसीलिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट वहाँ पर इसलिए पड़ जाती है। अब यहाँ पर कुछ मेजरली चीज़ें होती हैं कि पेशेंट कहता है कि मैंने इतने लंबे टाइम से हर जगह से ट्रीटमेंट लिया, मेरे को कहीं से आराम नहीं मिला, मेरे Sperm Count बढ़ने पे ही नहीं आ रहे थे। तो उसके पीछे रीजंस ये होता है कि आपने अपने शरीर को पहले समझा नहीं। अगर आपका गट सही है, अगर आपका गट सही है, मान लीजिए कि आपका जो इंटेस्टाइन, स्टमक, लीवर, ये वाली जगह सारी ओके है, सब बढ़िया से चल रही है, तो आपको ये दिक्कत आएगी नहीं। जहाँ पर आपको ये दिक्कत है, जैसे आईबीएस की दिक्कत है, आपको दिक्कत है कोलाइटिस की दिक्कत है, आपको अगर ऐसी कहीं दिक्कत आ रही है उसके बाद आप सारी चीज़ें ले रहे हो तब भी आपको नहीं लग रही, वो इसलिए नहीं लग रही क्योंकि आपका गट इतनी सफिशिएंटली उससे न्यूट्रिशन नहीं निकाल पा रहा, जिसकी वजह से वो आपको आप रिवर्ट बैक नहीं कर पा रहा। दूसरा एक एक चीज़ और निकल के आती है कि आपकी बॉडी परफेक्टली फाइन दिख रही है बट हार्मोन्स थोड़े से इरेगुलर है। हार्मोन्स इरेगुलर है, मतलब एल एच का भी बढ़ा हुआ है, एफ एस एच काफ़ी बढ़ा हुआ है, तो वहाँ पर भी सेम सिनेरियो आता है कि बॉडी में आप डाल तो रहे हो बट इतना वो गैदर नहीं कर पा रहा चीज़ें, जिसकी वजह से वो हेल्प नहीं कर पा रहा। अगर हार्मोन्स नॉर्मल हो गए तो वहीं पर आपके बेसिकली क्या हो गया कि Sperm Count अपने आप ही बढ़ना चालू हो जाएगा। तो ये अलग फैक्टर्स हैं, बट अगर आप नॉर्मल हो और सिंपली एक आपने स्कैन करवाया है और उसके बाद आप अपने बॉडी को अच्छा बनाना चाहते हो या अपने स्पर्म प्रोडक्शन को अच्छा रखना चाहते हो, ये चार सप्लीमेंट आप लेकर ट्राई कर सकते हो, अपनी रिपोर्ट नेक्स्ट चेक करवा सकते हो। इसी के साथ अगर आपको कुछ भी जानना है, समझना है, कोई भी ऐसा डाउट रहता है तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे मेरी टीम से बात कर सकते हो। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के नमस्कार।